नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाली इस वीडियो में दोस्तों LPG गैस धारकों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट आया है। दोस्तों अगर आप LPG गैस में eKYC कर रखे हैं तो अब eKYC धारकों को तीन सौ रुपये का सब्सिडी मिलना शुरू हो गया है। और अगर आप अभी तक LPG गैस में eKYC नहीं किए हैं तो eKYC घर बैठे करने का भी complete PROCESS बताने वाले हैं, जो इस वीडियो को देखकर आप eKYC को भी कंप्लीट कर सकते हैं और हमें कितना सब्सिडी मिल रहा है चेक करने का भी तरीका हम दिखाने वाले हैं। तो कैसे करना है, क्या इसका PROCESS है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है LPG, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है my L P G dot in, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। LPG गैस का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे तीन कंपनी का सिलेंडर देखने के लिए मिल जाता है, Bharat gas, HP gas, Indane gas. जिसमें कनेक्शन है उस सिलेंडर के ऊपर सबसे पहले क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो चलिए सबसे पहले इसे हम जूम करते हैं और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है न्यू यूजर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए दो ऑप्शन दिया गया है। दो ऑप्शन से आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया है अपना सत्रह डिजिट का LPG आईडी नंबर डालकर यहां से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन दिया गया है कि अपना LPG गैस का कंज्यूमर नंबर डालकर यहां से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जैसे आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो दोस्तों फिर अब आपको इस पोर्टल पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे दिख रहा है साइनिंग के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को टाइप करना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जो भी आपने पासवर्ड को क्रिएट किए हैं उस पासवर्ड को इस बॉक्स में टाइप करना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए LPG गैस का जितना भी सर्विस है ऑल सर्विस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले ये साइड में चले आना है। और दोस्तों LPG गैस में आपका जो भी डिटेल्स होगा सारा कुछ डिटेल्स यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएगा। और जैसे हम जूम करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि आपका LPG गैस में आधार कार्ड लिंक है या नहीं है। अगर आधार कार्ड लिंक होगा तो यहाँ पे देखिए आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा कि आधार कार्ड से LPG अकाउंट लिंक है या नहीं। अगर लिंक होगा तो यस देखने के लिए मिल जाएगा, अगर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पर लिखा हुआ रहेगा नो, जिसे आप समझ सकते हैं कि लिंक नहीं है। अब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आधार कार्ड के साथ बैंक लिंक है या नहीं है। अगर लिंक होगा तो यहाँ पे यस देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आपके बैंक अकाउंट के साथ एलपीजी आईडी लिंक है या नहीं है। अगर लिंक नहीं होगा तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लिंक नहीं है तो यहाँ पे नो लिखा हुआ है। दोस्तों मेरा जो सब्सिडी मिल रहा है उस बैंक में मिल रहा है जिस बैंक में आधार कार्ड लिंक है, इसलिए यहाँ पे नो देखने के लिए मिल रहा है। तो इस प्रकार से आप जो है कि इतना डिटेल्स को देख सकते हैं। और दोस्तों जैसे आप इस साइड में आते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे एक सर्विस देखने के लिए मिल जाता है लास्ट में आधार ऑथेंटिकेशन के ऑप्शन, इस पे सबसे पहले क्लिक करना है और यहीं से आपको चेक करना है कि मेरा LPG गैस में eKYC कंप्लीट है या नहीं है। अगर कंप्लीट होगा तो यहीं पे आपको ऑलरेडी लिंक यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा और अगर कंप्लीट नहीं होगा तो यहाँ पे सबसे पहले जो है कि आधार नंबर फिलअप करने के ऑप्शन आ जाएगा। तो चलिए आधार ऑथेंटिकेशन के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए साफ साफ बता दिया गया है your eKYC is already complete, यानी कहने का मतलब यही है कि आपका LPG गैस में ऑलरेडी eKYC कंप्लीट है, इसलिए आपको eKYC कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर यही आपका LPG गैस में eKYC कंप्लीट नहीं होगा तो यहाँ पे सबसे पहले आधार नंबर फिलअप करने के ऑप्शन आएगा। आधार नंबर को सबसे पहले आपको फिलअप करना है और आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पे सबसे पहले एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा, ओटीपी को फिलअप करना है। उसके बाद फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों फिर यहाँ से LPG गैस में eKYC ऑलरेडी यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, फिर सब्सिडी रुकने का चांस नहीं रहेगा क्योंकि यहाँ से आधार अपडेट हो जाता है और आधार कार्ड के साथ जो बैंक लिंक रहता है वो भी बैंक यहाँ से अपडेट हो जाता है। फिर डीबीटी के माध्यम से सब्सिडी को ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे देख लिए कि मेरा LPG गैस में ऑलरेडी eKYC कंप्लीट है। अब हम देखते हैं कि LPG गैस का हमें कितना सब्सिडी मिल रहा है। तो उसे चेक करने के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक योर रिफिल के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए LPG गैस का स्टेटमेंट पूरा यहाँ पे ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे पूरी डिटेल्स में देखने के लिए मिल जाएगा कि आपको कितना सब्सिडी मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कैश मेमो अमाउंट, कितने रुपए में आप सिलेंडर खरीदे हैं उसका यहाँ पे अमाउंट देखने के लिए मिल जाता है, किस डेट में आपने खरीदे हैं उसका डेट देखने के लिए मिल जाता है, कितना रुपया आपको सब्सिडी अभी मिल रहा है। तो इस प्रकार से आपको सब्सिडी देखने के लिए मिल जाएगा। और जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कौन सी बैंक में कौन सा अकाउंट नंबर में सब्सिडी आपको सब्सिडी को क्रेडिट किया जा रहा है, इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमें सब्सिडी मिल रहा है उनासी रुपया छब्बीस पैसा का, और ये सब्सिडी हमें जो प्रोवाइड किया जा रहा है बहुत ही कम सब्सिडी मिल रहा है।
क्योंकि दोस्तों मेरा जो LPG गैस में कनेक्शन है वो जनरल है, इसलिए यहाँ पे बहुत ही कम प्रोवाइड किया जा रहा है। यही अगर आपका प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में कनेक्शन होगा फिर आपको तीन सौ रुपये का सब्सिडी मिल रहा होगा। दोस्तों ऐसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे देखिए साफ साफ बताया गया है गैस सिलेंडर पे मिलने वाली सब्सिडी में सौ रुपया की वृद्धि। और जैसे हम इस साइड में आते हैं तो यहाँ पे देखिए बताया गया है एलपीजी सिलेंडर पर अब से तीन सौ रुपया की मिलेगी सब्सिडी। तो अगर आपका प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में गैस कनेक्शन होगा और अगर आप ई केवाईसी कंप्लीट कर रखें तो फिर आपको तीन सौ रुपये का सब्सिडी मिल रहा होगा, जो इस प्रकार से आप देख सकते हैं।